INDORE नगर निगम ने शुक्रवार को एक बार फिर बड़ी कार्रवाई करते हुए कम्युनिटी की भूमि पर बने चार अवैध रो हाउस निर्माण को ध्वस्त कर दिया। इस दौरान निगम अधिकारी सहित भारी पुलिस बल मौजूद रहा। INDORE नगर निगम आयुक्त प्रतिभा पाल के निर्देश के क्रम में जोन क्रमांक चौदह वार्ड क्रमांक बयासी के अंतर्गत प्लॉट नंबर डी बीस, इक्कीस एवं बाईस सुदामा नगर में लेआउट में ऑडिटोरियम कम्युनिटी हॉल की जमीन पर चार रो हाउस का अवैध रूप से निर्माण किया जा रहा था, जिसे शुक्रवार को नगर निगम द्वारा ध्वस्त किया गया। हालांकि इसके पहले निगम द्वारा पूर्व में सूचना पत्र कारण बताओ सूचना पत्र जारी किए गए, किंतु भवन स्वामी द्वारा कोई जवाब प्रस्तुत नहीं किया गया, जिसके चलते शुक्रवार को कार्रवाई को अंजाम दिया गया।
सुदामा नगर में कमिश्नर मैडम को शिकायत मिली थी कि सुदामा नगर कम्युनिटी हॉल की ज़मीन है, लगभग चार हज़ार स्क्वायर फीट ज़मीन थी, उसमें किसी महेंद्र जैन जो बिल्डर हैं वो उन्होंने चार ब्लॉक बनाए लगभग हज़ार हज़ार स्क्वायर फीट के। वो चार ब्लॉक बनाए इस तरह कुल चार हज़ार स्क्वायर फीट लैंड पे वो बना के और उन्होंने लोगों को बेच भी दिए थे। तो कमिश्नर मैडम को शिकायत मिली थी, मैडम ने अपने स्तर पर जांच करवाई थी और शिकायत सही पाई गई थी। तदनुसार फिर मैडम ने बिल्डिंग ऑफिसर को निर्देश किए थे कि उनके खिलाफ कार्रवाई करनी है। उसी परिप्रेक्ष्य में आज सुबह मैडम के आदेश पर हम लोगों ने ये रिमूवल की कार्रवाई सुदामा नगर में करी है। ये विशुद्ध रूप से अवैध निर्माण था और नगर निगम से किसी प्रकार की कोई परमिशन उनके द्वारा नहीं ली गई थी और कम्युनिटी हॉल की ज़मीन थी ये। आज जब आज सुबह मैंने उसको हटाया तो आसपास के लोगों ने इसमें बड़ी खुशी व्यक्त करी कि सुदामा नगर में लोगों के लिए कम्युनिटी हॉल वो उनके दूसरे पर्पस के लिए आरक्षित जगह थी, उस पर इस बिल्डर ने ज़बरदस्ती लोगों से झगड़ा करके और कब्ज़ा करके वो चार हज़ार स्क्वायर फीट पे बना लिया था। तो आम लोगों को भी उसमें खुशी मिली है और कमिश्नर मैडम के आदेश पर हम लोगों ने बिना स्वीकृति के जो निर्माण किया गया था उसको हटा दिया है।
मैम, किसी तरह का विरोध सामने आया है इस दौरान, क्योंकि जिसका प्लॉट था वो भी आ गया था वहाँ पर।
प्लॉट का तो उन्हें मुझे नहीं मालूम था, लेकिन बिल्डर जो महेंद्र जैन अपने आप को बता रहे थे वो ज़रूर आए थे और उन्होंने मुझे कहा कि उन्होंने तो सारे सुदामा नगर में इस तरह से बहुत सारे मकान बिना अनुमति के बनाए हैं। वो बात भी मैडम को मैंने संज्ञान में लाई है कि ये तो इनका तो काम ही है शायद कि बिना अनुमति के बनाना। फिर आगे जैसे मैडम निर्देश करेंगी वही आए थे और वो मुझे अपने वकील के साथ आए थे और कुछ कागज़ भी दिखा रहे थे, लेकिन नगर निगम के ने किसी तरह की कोई उन्हें अनुमति दी ही नहीं थी, इसलिए उनकी कोई बात को तवज्जो देना का कोई अर्थ नहीं था। और कोर्ट की भी बात वो कर रहे थे तो मैंने कहा कोर्ट में जाइए आप।
INDORE से नीरज बोरासी की रिपोर्ट।